मित्रों, आइए sarp dans yoga के बारे में जानते हैं। ये योग कैसे बनता है, इसका क्या फल है, आइए जानते हैं। लग्नाश सप्तम स्थाने शन्यर्को राहु संयुतो सर्पेण बाधा तस्योक्ता शय्यायाम स्वपितोऽपि च। दोस्तों, लग्न कुंडली में लग्न से सप्तम भाव में शनि, रवि और राहु तीनों यदि हों तो पलंग पर सोने पर भी और ऊंचे, कितना भी ऊंचे सोने पर भी, रहने पर भी उसे सर्प काट लेता है, यानी कि सर्पदंश हो जाता है और उसका भय बना रहता है, जिसके कारण जो है कई बार मृत्यु तुल्य तक व्याधि पहुंच सकती है। इसीलिए इस तरह का कोई योग आपकी कुंडली में है तो यहाँ पर सर्प, अ, से संबंधित शांति करने की आवश्यकता है। और इसके लिए आप कुंडली प्रेडिक्शन के लिए, अ, उपाय जानने के लिए या फिर कुंडली एनालिसिस के लिए आप हमसे स्क्रीन पर दिए नंबर्स पर कॉल करके अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं।